आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, question है when ice is covered by a blanket it doesn't melt, why? और इसको लेकर हमें यहाँ पर चार ऑप्शन भी गिवन है, because blanket is woollen, second है because blanket is a good conductor of heat, third है blanket is a thick और फोर्थ है blanket is a bad conductor of heat. तो जैसे अगर यहाँ पर हमारे पास में इस पर्पल कलर वाली तो ये है ice और इसको हमने क्या है एक blanket से कवर कर रखा है। तो इस blanket की वजह से क्या होता है कि जो ये ice है ये बाहर से टेम्परेचर को एब्जॉर्ब नहीं कर पाती। मतलब अगर मान लो ये blanket नहीं होता इसके ऊपर तो क्या होता, बाहर का टेम्परेचर तो बहुत ज्यादा है क्योंकि वो रूम टेम्परेचर के बराबर होगा और ice का टेम्परेचर है बहुत कम। तो ice और एनवायरमेंट इक्विलिब्रियम अटेन करने की ट्राई करेंगे, मतलब इन दोनों का टेम्परेचर जो है वो सेम करने की ट्राई करेंगे। तो उस वजह से क्या है ice मेल्ट होने लग जाती है। पर अगर ये blanket आ गया बीच में तो क्या होगा, ये बैड कंडक्टर ऑफ हीट होता है, मतलब ये क्या है हीट को एक जगह से दूसरी जगह पर ट्रांसफर नहीं करता, बहुत बैड कंडक्टर होता है। तो इस वजह से क्या है हीट ना एनवायरमेंट से ice की साइड में जा पाएगी ना ही ice से एनवायरमेंट की साइड में जा पाएगी। तो इस वजह से क्या है ice मेल्ट हो ही नहीं पाती क्योंकि यहाँ से क्या है हीट ट्रांसफर नहीं होगी, बैड कंडक्टर ऑफ हीट हो जाएगा ये। तो फिर क्या होगा, blanket prevents the absorption of heat from ice by conduction, conduction, convection और रेडिएशन। मतलब ये ना तो कंडक्शन होने देगा, ना कन्वेक्शन होने देगा, ना रेडिएशन होने देगा। पर इसका मतलब ये नहीं है कि टोटली ही ये इसको रोक लेता है, मतलब टाइम लगता है पर थोड़े टाइम बाद में क्या ice मेल्ट होना स्टार्ट कर देती है। मतलब पर ये क्या बैड कंडक्टर होता है, तो क्या हीट इजीली ट्रांसफर नहीं हो पाती एक जगह से दूसरी जगह पर, इस वजह से नहीं होगा। अब अगर हम इसके अंदर ऑप्शंस को पढ़ें तो ऑप्शंस के अंदर फर्स्ट वाले के अंदर लिखा है कि because blanket is woollen, तो ये रीजन नहीं होता इसको लेकर, इसका रीजन होगा बैड कंडक्टर वाला। और सेकंड में लिख रखा है इन्होंने गुड कंडक्टर, तो गुड कंडक्टर अगर होता ये, अगर गुड कंडक्टर होता तो ice इजीली मेल्ट हो जाती, तो ऑप्शन टू नहीं होगा। और blanket is thick, ये भी एक वैलिड रीजन नहीं बोल सकते हम इसको। अगर पर जो ऑप्शन फोर इसके अंदर कहा है कि blanket is a bad conductor of heat, तो ये बिल्कुल वैलिड रीजन है कि blanket bad conductor of heat होता है, इस वजह से क्या है एब्जॉर्प्शन ऑफ हीट नहीं कर पाता ice फ्रॉम एनवायरमेंट। तो आंसर होगा option number four. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।